राष्ट्रपति APJ अब्दुल कलाम बेशक आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके प्रभावशाली व्यक्तित्व और उनके देश के प्रति योगदान के लिए उन्हें बड़ी श्रद्धा से स्मरण किया जाता है। अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को एक तमिल मुस्लिम परिवार में हुआ था। उनका पूरा नाम Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam है। हालांकि नाम लंबा होने के कारण उन्हें apj abdul kalam के नाम से मुख्य तौर पर जाना जाता है। उनका जन्म बहुत गरीब परिवार में हुआ था और अपने परिवार को सपोर्ट करने के लिए कलाम अपनी स्कूली शिक्षा के दौरान समाचार पत्र बांटते थे।
कलाम साहब मेहनती और प्रतिभाशाली छात्र थे। उनके पसंदीदा विषय गणित और भौतिकी थे। उनका सपना था कि वो इंडियन एयरफोर्स में जाएं, इसलिए उन्होंने एरोस्पेस इंजीनियरिंग की पढ़ाई की। कलाम इंडियन एयरफोर्स की परीक्षा में बैठे थे। इंडियन एयरफोर्स की परीक्षा में उन्हें मिलाकर कुल 25 उम्मीदवार थे। इसमें से सिर्फ 8 उम्मीदवारों का चयन होना था। कलाम नौवें स्थान पर रहे और उनका इंडियन एयरफोर्स में जाने का सपना टूट गया। कलाम साहब ने मद्रास इंजीनियरिंग कॉलेज से एरोनॉटिकल साइंस की पढ़ाई की थी। जब वो इंडियन एयरफोर्स में जाने से नाकाम रहे तो उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी ISRO में नौकरी की थी। उनके नेतृत्व में ही भारत ने अपना पहला स्वदेशी उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी P S L V तीन बनाया। 1980 में इसी यान से पहला उपग्रह रोहिणी अंतरिक्ष में स्थापित किया गया। APJ Abdul Kalam साल उन्नीस सौ बानवे से लेकर 1999 तक रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार रहे। इसी दौरान अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने पोखरण में परमाणु परीक्षण किया। इस परमाणु परीक्षण में अब्दुल कलाम की अहम भूमिका थी। उसके बाद साल 2002 में उन्हें भारत के 11वें राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। उनका कार्यकाल 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक रहा था। वे भारत के तीसरे ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्हें यह पद मिलने से पहले ही भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका था। इससे पहले डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर जाकिर हुसैन को भी राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका था। डॉक्टर APJ Abdul Kalam को उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत रत्न मिला, जबकि वे 2002 में राष्ट्रपति बने थे। आपको जानकर हैरानी होगी कि APJ Abdul Kalam को देश विदेश के 48 विश्वविद्यालयों और संस्थानों से डॉक्टरेट की मानद उपाधि मिली थी। कलाम ऐसे राष्ट्रपति थे जो बच्चों के बीच बहुत फेमस थे। APJ Abdul Kalam को अपना समय बच्चों के बीच बिताना बहुत पसंद था। चमत्कारिक प्रतिभा के धनी अब्दुल कलाम का व्यक्तित्व इतना उन्नत था कि वह सभी धर्म, जाति एवं संप्रदायों के व्यक्ति नजर आते थे। वह एक ऐसे स्वीकार्य भारतीय थे जो सभी के लिए एक महान आदर्श बन चुके हैं। 27 जुलाई 2015 की शाम अब्दुल कलाम भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलोंग में रहने योग्य ग्रह पर एक व्याख्यान दे रहे थे। तब उन्हें दिल का दौरा पड़ा और वे बेहोश होकर गिर पड़े।
लगभग साढ़े छह बजे गंभीर हालत में उन्हें बेथानी अस्पताल में आईसीयू में ले जाया गया और दो घंटे के बाद उनकी मृत्यु की पुष्टि कर दी गई। उनके निधन की खबर सुन सारा देश सकते में आ गया। उनका देश के लिए योगदान कभी भुलाया नहीं जा सकता। ऐसे प्रतिभाशाली व्यक्तित्व को हमारा नमन।